कमजोर शुरुआत के बाद बाजार में निचले स्तर से शानदार रिकवरी देखी गई। Nifty इक्यानवे अंक चढ़कर सत्रह हजार छह सौ बाईस पर बंद हुआ तो Sensex 300 अंक चढ़कर उनसठ हजार एक सौ इकतालीस पर बंद हुआ। सीमेंट, टायर, Banking शेयरों में तेजी देखी गई। पूरा अपडेट लेकर हमारे साथ मौजूद हैं मानसी दवे।
बाजार ने शुरुआती कमजोरी जरूर दिखाई, लेकिन वो सिर्फ 15-20 मिनट का एक कंसर्न था। उसके ठीक बाद जो रिकवरी दिखी काफी मजबूत थी वो रिकवरी, और रिकवरी दिन भर इंटैक्ट रही और क्लोजिंग में भी हमने देखा शानदार आउट परफॉर्मेंस के साथ हरे निशान, निशान के साथ ही क्लोजिंग नजर यहाँ पर आई। सेक्टर स्पेसिफिक बाजार को देखेंगे, कई सारे सेक्टर्स में अच्छी मजबूती थी, लेकिन शुरुआत सीमेंट से करना चाहेंगे क्योंकि सीमेंट सेक्टर में जो बिग डील होती हुई नजर आई, आ, हमने देखा कि अडानी ग्रुप ने पूरी तरह से एक्विजिशन की प्रक्रिया पूरी कर ली है एसीसी अंबुजा के लिए, जो आ, बड़े मैनेजमेंट बदलाव आते दिखे, फंड रेजिंग की खबर आती हुई देखने को मिली। उसके ठीक बाद सीमेंट प्लेस में एसीसी अंबुजा तो फोकस में थे ही, लेकिन इसके अलावा भी तमाम सीमेंट कंपनियां, चाहे फिर वो छोटी मजौली हो या बिग प्लेयर्स हो, अच्छी तेजी के बीच कामकाज कर रहे थे। इसके अलावा मारुति ऑटोमोबाइल के लगातार नए लॉन्चेस हम देख रहे हैं। मारुति अपने ग्रैंड विटारा के चलते फोकस में रही और इसी के साथ हमने मैनेजमेंट से भी बातचीत की और मारुति सुजुकी के स्टॉक में भी इसका एक एक्शन जरूर नजर आया। Rice stocks में आज अच्छी मजबूती रही कि आरबीएल, एलटी फूड्स जैसे स्टॉक सात से लेकर दस परसेंट तक की तेजी आज के सत्र में दिखा रहे थे। वहीं फोर्टिस हेल्थ केयर के स्टॉक पर खास तौर से नजर रखें क्योंकि बिगेस्ट वन डे गेन तीन मार्च के बाद फोर्टिस हेल्थ केयर के स्टॉक ने देखी करीब छह सवा छह परसेंट तक की तेजी के साथ स्टॉक में ट्रेड्स नजर आए। बाजार में सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूशन कौन से स्टॉक्स दे रहे थे? HDFC twins to start with, HDFC, HDFC bank में अच्छी मजबूती के बीच ट्रेड्स दिन भर दिखे और क्लोजिंग में भी मजबूती जो है वो कायम रही। इन्फोसिस, एचयूएल जैसे स्टॉक्स में भी अच्छी तेजी के साथ ही कामकाज दिखा। हालांकि contribution ICICI bank, Tata Motors जैसे स्टॉक्स नहीं दिखा पाए और लाल निशान के साथ बिकवाली का दबाव इन स्टॉक्स में नजर आया। एलएनटी, पावर ग्रिड और एनटीपीसी जैसे स्टॉक्स भी, पावर ग्रिड पर हमने एक एक्सक्लूसिव खबर आपको बताई और उसका एक इंपैक्ट भी आता हुआ जरूर दिखा। मिड कैप में गेनिंग मोमेंटम, एस्कॉर्ट्स कुबोटा के स्टॉक में अच्छी तेजी थी। फोर्टिस, एमएफएसएल, एल्केम लैब और अपोलो टायर जैसे स्टॉक्स में तेजी नजर आई और losing candidates LIC housing finance, Nalco, नाम इंडिया, एलएनटी टेक्नोलॉजी जैसे स्टॉक्स रहे। वहीं सेक्टोरल की अगर बात करें, सेक्टर स्पेसिफिक भी बाजार में तेजी अच्छी खासी थी। सबसे आगे एफएमसीजी प्ले, उसके ठीक बाद IT sector, financial services, auto, निजी बैंक क्षेत्र, सरकारी बैंक क्षेत्र और फार्मा प्लेस। केवल फार्मा, केवल मेटल्स और साथ ही रियल एस्टेट पैक दो सेक्टर्स रहे जो कि परफॉर्म नहीं कर पाए। इसके अलावा बाजार का दिन भर का एक्शन काफी मजबूत रहा। क्लोजिंग में Sensex में हमने देखा तीन सौ अंकों की बढ़त, Nifty में भी करीब सौ अंकों की तेजी और बैंक Nifty में भी अच्छी तेजी के बीच ही कामकाज क्लोज हुआ। तो एक अच्छा सेटअप, अच्छा दिन बाजार के लिए।